सुल्तानपुर के गोसाईगंज में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर आलू और प्याज से लदे डी सी एम की ट्रेलर से टक्कर हो गई। इस हादसे में एक युवक की मौत हुई है। सुल्तानपुर के सदर तहसील में तैनात लेखपाल लालजी तिवारी की सड़क हादसे में मौत हो गई थी, जिनकी आत्मा की शांति के लिए जिलाधिकारी ने कर्मचारियों के साथ दो मिनट का मौन रखा। अमेठी में ब्लॉक भादर के ग्राम सभा आलमपुर में बद्री प्रसाद मौर्य के घर में आग लग गई। आग लगने से अनाज और घर का सारा सामान जलकर खाक हो गया। अमेठी में जामो के शाहपुर घाटमपुर में विद्युत विभाग की लापरवाही के चलते शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। आग में लगभग पांच बीघा गेहूं जलकर खाक हो गया। बस्ती पुलिस और सर्विलांस टीम ने मिलकर एक शातिर ठग को गिरफ्तार किया है। ये ठग दो सौ से ज्यादा लड़कियों से कुंडली दोष खत्म कराने के नाम पर लाखों की ठगी कर चुका है। बरेली में बारादरी थाने के सैलानी में कामरान नामक शख्स को प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री योगी की तारीफ करने पर पीट दिया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके कार्यवाही शुरू कर दी है। लखीमपुर खीरी में निघासन क्षेत्र के झंडी चौकी इलाके में मौजूद एक घर में आग लग गई। आग लगने से घर में रखे हजारों रुपए की नकदी सहित सारा सामान जलकर खाक हो गया। लखीमपुर खीरी में डी एम महेंद्र बहादुर सिंह ने अवैध अस्पतालों को सीज करने का निर्देश दिया है। इस अभियान के दौरान अब तक पांच अस्पतालों को उप जिलाधिकारी ने सीज कर दिया है। बिजनौर में हत्या के आरोपियों ने जमीन पर कब्जा करके घर बना दिया था, जिस पर एक्शन लेते हुए प्रशासन ने बुलडोजर चलवाकर जमीन खाली करवा दी। बलिया के फेफना थाना के अग्रसंडा गांव में प्रॉपर्टी डीलर की धारदार हथियार से हत्या कर दी गई, जिसके बाद से इलाके में दहशत का माहौल है।